Hello everyone, आज की वीडियो में आप देखेंगे किस तरीके से आप NIS की Class 10th हो चाहे Class 12th हो उसका जो October November में examination हुआ था, उसका result आप किस तरीके से देख सकते हैं result को देखने के लिए आपको सीधे सीधे इस link पे क्लिक करना है जो आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है यह है results.nios.ac.in इस address को जैसे ही आप अपने web browser पे enter करेंगे तो आपके समने कुछ इस तरीके का page show होगा क्योंकि आप सभी को मालू है, आप सभी के examination हो चुके हैं और उमीद है कि आने वाले एक दो दिन में आपका result online declare हो जाएगा तो आपने क्या करना है, आपने results.nios.ac.in पे क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख रहे हैं, यह साइड स्टार्टिंग पे लिखावा रहा है पब्लिक examination result इस पब्लिक examination result के नीचे हैं पर 2021 लिखावा है पस यहाँ पर change हो जाएगा, जून की जगा यहाँ पर लिखावा जाएगा October number 2021 फिर आपने क्या करना है, चेक result पे क्लिक करना है जो उसके नीचे दिख रहा है यहाँ पर आपने अपना roll number एंटर करना है यहाँ पर आप क्या एंटर करेंगे Your roll number ठीक है, अपना roll number आप यहाँ पर एंटर करेंगे और उसके जच नीचे यह capture code आप फिल करेंगे जो यह लिखावा है फिर उसके बाद आप submit पे क्लिक कर देंगे submit पे क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीके एक आपका result शो हो जाएगा एक बात आपको और बता दू result declare होते ही या जिस समय result declare होता है उस समय N.I.O.S की website बहुत traffic होता है इसमें तो इस वज़े से यह खुलती नहीं है पूरी website हैंग हुई पड़ी रहती है तो अगर आपको result से पहले इस तरह की problem को नहीं face करना है और आप चाहते हैं कि जैसी result declare हो आपका result आपके साथ share हो जाए तो आप हमें नीचे comment में या WhatsApp पे हमें अपना roll number send कर सकते हैं तो जैसी result आएगा हम वैसे ही आपको उसका फूरा PDF result का आपको बेज देंगे ठीक है तो ये पूरी जानकारी रही इस वीडियो में किस तरह के साथ अपना एनाई उएस का जो result आने वाला है उसको किस तरह से देख पाएंगे अमीद है आप सबी को बात समझ में आ जाएगी ठीक है ओके थैंक यू